तो चलिए दोस्तों, आज हम फिर से आपके लिए लेके आ चुके हैं 2 फरवरी 2022 के दिन आपके परीक्षा में आने वाले सब्जेक्ट फिजिक्स का टॉप मोस्ट vvi viral objective प्रश्न। आपको हम बताना चाहेंगे 2 फरवरी 2022 के दिन सीधे आपको यहां से प्रश्न देखने को मिलेंगे। आपको हम बता दें एक एक क्वेश्चन इस वीडियो में बताया गया आपके बोर्ड परीक्षा के लिए काफी इंपॉर्टेंट है, इसलिए दोस्तों आप लोग इस वीडियो को ध्यानपूर्वक एक क्वेश्चन को यानी कि इस वीडियो को अंत तक देखेंगे। तो चलिए दोस्तों आज का सेशन शुरू करते हैं। आपको हम बताना चाहेंगे बोर्ड की परीक्षा में आपको ऐसे ही प्रश्न पत्र का प्रारूप देखने को मिलेंगे, जो कि आप लोग यहां पर सैंपल के तौर पर देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज का सेशन शुरू करते हैं। आपको हम सीधे लेकर चलते हैं प्रश्न की ओर। आपको हम बताना चाहेंगे सब्जेक्ट फिजिक्स में टोटल आपको 70 ऑब्जेक्टिव पूछे जाएंगे, जिसमें से आपको सिर्फ 35 क्वेश्चन का ही जवाब देना है। तो चलिए दोस्तों आज का सेशन शुरू करते हैं। आपको हम सीधे लेकर चलते हैं प्रश्न की ओर। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर हम आ चुके हैं प्रश्न की ओर। आपको हम बताना चाहेंगे, चाहे आप हिंदी मीडियम के छात्र हो या इंग्लिश मीडियम के छात्र हो, कोई दिक्कत कोई परेशानी वाली बात नहीं है। आप सभी तमाम छात्र एवं छात्राओं को ध्यान में रखते हुए हमारे टीम की ओर से इस मॉडल सेट को तैयार किया गया है, जो कि आपके बोर्ड परीक्षा के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कहे तो दोस्तों 2 फरवरी के दिन सीधे आपको यहाँ से प्रश्न देखने को मिलेंगे। चलिए तो चलिए यहाँ पर दोस्तों जो सबसे पहला और मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव आपके बोर्ड परीक्षा के लिए सामने निकल के आ रही है, पूछा जा रहा है कि किसी आवेशित खोखले गोले के अंदर विद्युत क्षेत्र होता है, और जो इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे हैं अपना नीचे में देख सकते हैं। एकदम देखिए क्लियर क्वेश्चन है, इसका आंसर भी आपको एकदम सामने दिख रहा है। आपको चार ऑप्शन दिया गया है और इन्हीं में से दोस्तों इसका राइट आंसर कौन है ये आपको यहाँ पर बताना है। आपको हम बताना चाहेंगे, बात की जा रही है कि किसी गोले के अंदर, देखिए गोले चाहे खाली हो या भरा हुआ, इससे हमें कोई मतलब नहीं है। हर हमेशा दोस्तों उसमें जो इलेक्ट्रिक फील्ड है, जो विद्युत क्षेत्र है, वो जीरो के बराबर होती है, यानी कि दोस्तों के है तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का ऑप्शन नंबर बी आपको राइट हो जाएंगे, शून्य के बराबर हो जाएंगे, यानी कि दोस्तों क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का ऑप्शन नंबर बी। चलिए बढ़ते आगे, यहाँ पर दोस्तों हम आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर टू पे। शानदार क्वेश्चन आपके बोर्ड परीक्षा के लिए कि वन वोल्ट से आवेशित वन माइक्रोफैराडे धारिता वाले संधारित्र पर कुल आवेश होगा, यानी कि दोस्तों टोटल यहाँ पे हमसे क्या पूछा जा रहा है कि इस पे जो आवेश है, ठीक है, टोटल आवेश से क्या हो जाएंगे। ये तो एकदम फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन है। देखिए आपको हम बताना चाहेंगे, सबसे पहले देखिए दोस्तों धारिता यानी कि दोस्तों सी का मान कितना दिया है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं वन माइक्रोफैराडे, ये स्पष्ट रूप से यहाँ पे लिखा गया है ना। और यहाँ पे दोस्तों वोल्ट, वोल्ट का मान कितना है तो वन वोल्ट है, इसका भी मान हम दे देते हैं वन वोल्ट है। अब यहाँ पे दोस्तों देखिए, और हमको पूछा क्या जा रहा है चार्ज है ना, मतलब आवेश, तो चार्ज बराबर क्या होता है, यानी कि दोस्तों क्यू बराबर क्या होता है, तो क्यू बराबर होता है सी भी है ना। और यहाँ पे दोस्तों सी का मान आपको दिया गया है, सी का मान कितना दिया गया है, देखिए वन माइक्रोफैराडे मतलब क्या, वन माइक्रोफैराडे को हम लिख सकते हैं ten to power minus six है ना, टेन टू पावर सिक्स हम लिख सकते हैं। वन माइक्रोफैराडे बराबर होता है टेन टू पावर माइनस सिक्स, और वोल्ट का मान वन है तो वन से गुना करेंगे तो क्या हो जाएंगे, गुना होने के बाद आपको आ जाएंगे ten to power minus six है ना।
अब यहाँ पे दोस्तों देखिए ten to power minus six आया, लेकिन यहाँ पे दोस्तों आपको ये ऑप्शन नहीं दिया गया है, लेकिन आपको हम बता दें ten to power minus six को हम लिख सकते हैं वन माइक्रो फ्राइडे। जी हाँ दोस्तों, ये जो है ठीक है, ये बराबर होता है वन माइक्रो फ्राइडे के, और ये यहाँ पे दोस्तों आपको ऑप्शन बी देखने को मिल रहा है वन माइक्रो फ्राइडे, यानी कि दोस्तों के है तो क्वेश्चन नंबर टू का ऑप्शन नंबर बी आपको राइट हो जाएंगे। आपको हम बताना चाहेंगे छोटी छोटी क्वेश्चन में बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, तो आपको दोस्तों इस प्रकार से ध्यान रखना है। इसका दोस्तों राइट आंसर हो जाएंगे ऑप्शन नंबर बी। चलिए बढ़ते आगे, यहाँ पर दोस्तों हम आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पे। शानदार क्वेश्चन आपके बोर्ड परीक्षा के लिए कि धारावाही चालक के अंदर इलेक्ट्रॉन की गति होती है, ये तो सभी दोस्तों को मालूम होगा। आपको हम बताना चाहेंगे, देखिए बात की जा रही है धारावाही चालक के अंदर, तो आपको हम बता दें धारावाही चालक के अंदर इलेक्ट्रॉन की गति जो है त्वरित होती है, यानी कि दोस्तों एक्सेलरेटेड होती है। क्वेश्चन नंबर थ्री का ऑप्शन नंबर बी आपको राइट हो जाएंगे। चलिए बढ़ते आगे फटाफट दोस्तों, आप लोग इस वीडियो को लाइक कर देंगे, आपका एक लाइक ही हमारे मेहनत का फल है। और सीधे दोस्तों आपको यहाँ से प्रश्न देखने को मिलेंगे दो February 2022 के दिन। यहाँ पे दोस्तों आप लोग एक एक क्वेश्चन को रट लीजिए। चलिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फोर पूछा जा रहा है कि किलोवाट घंटा मात्रक है, किसको नहीं पता होगा, बच्चा बच्चा जानते हैं कि किलोवाट घंटा मात्रक किसका है, विद्युत ऊर्जा का मात्रक क्या है, किलोवाट घंटा है, यानी कि दोस्तों कहें तो क्वेश्चन नंबर फोर का ऑप्शन नंबर बी आपको राइट हो जाएंगे। और जो इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे हैं अपना नीचे में देखते चलेंगे। चलिए बढ़ते आगे, यहाँ पे दोस्तों हम आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर फाइव पे। शानदार क्वेश्चन कि लेंज का नियम किस संरक्षण सिद्धांत से संबंधित है। देखिए ये तो काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको हम बताना चाहेंगे लेंज का जो नियम है ये आपको हम बता दें। देखिए बात की जा रही है लेंज का नियम, हाँ ये दोस्तों लेंज का नियम ठीक है एनर्जी के संरक्षण सिद्धांत से संबंधित है, यानी कि दोस्तों ऊर्जा के। क्वेश्चन नंबर फाइव का ऑप्शन नंबर सी आपको राइट हो जाएंगे, आप लोग यहां पर देख सकते हैं। चलिए बढ़ते आगे, यहां पर दोस्तों हम आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स पे। शानदार क्वेश्चन आपकी बोर्ड परीक्षा के लिए, एक एक क्वेश्चन आपके बोर्ड परीक्षा के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। सीधे आपको हम बार बार बता रहे हैं कि यहां से प्रश्न देखने को मिलेंगे, काफी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे दोस्तों क्वेश्चन नंबर सिक्स पूछा जा रहा है कि विद्युत आकाश का प्रभेदतांक का मान होता है। ये तो दोस्तों कांस्टेंट होता है, सभी दोस्तों को मालूम होगा 8.85 गुना ten to power minus twelve farad per metre होता है। यहाँ पे दोस्तों मीटर को इनवर्स रूप में दिया गया है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, है ना। यानी कि दोस्तों के तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का ऑप्शन नंबर सी आपको राइट हो जाएंगे, 8.85 गुना ten to power minus twelve farad per metre, जो कि यहाँ पे दोस्तों फ्राइडे, देखिए फ्राइडे पर मीटर को हम जो है ना फ्राइडे मीटर इनवर्स भी लिख सकते हैं, बात वही है, है ना, ठीक है, बात वही है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी आपको राइट हो जाएंगे, क्वेश्चन नंबर सिक्स का ऑप्शन नंबर सी। चलिए बढ़ते आगे, यहाँ पे दोस्तों फटाफट आप लोग इस वीडियो को लाइक कर देंगे, लाइक करके शेयर जरूर करेंगे। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन पूछा जा रहा है कि ठीक है, 50 माइक्रोफैराडे धारिता वाले एक संधारित 10 वोल्ट विभव तक आवेशित किया जाता है तो संधारित की ऊर्जा होगी। देखिए दोस्तों ऊर्जा मतलब कि दोस्तों एनर्जी पूछा जा रहा है, एनर्जी बराबर क्या होता है, one upon two C V square होता है। ये देखिए इस फार्मूला पर आप लोग फटाफट बनाइए, आपको देखिए ठीक है यहाँ पे दोस्तों धारिता का भी मान दिया गया है, ठीक है, और यहाँ पे दोस्तों आपको ठीक है विभव का भी मान दिया गया है, सबका मान दोस्तों यहाँ पे पुट कर दीजिए। आपको देखिए जो आंसर आ जाएंगे ये आपको सॉल्व करने के बाद आपको आ जाएंगे ऑप्शन और बी आ जाएंगे 2.5 गुना ten to power minus three joule, है ना। यानी कि दोस्तों देखिए उन एनर्जी का जो मात्रक होता है ये जूल होता है ना, यानी कि दोस्तों क्वेश्चन नंबर सेवन का ऑप्शन नंबर बी। चलिए बढ़ते आगे, यहाँ पे दोस्तों हम आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर एट पे। शानदार क्वेश्चन को वांटी ग्राफ जनरेटर एक मशीन है जिसके द्वारा उत्पन्न होता है। आपको हम बताना चाहेंगे देखिए इसके द्वारा जो है उच्च वोल्टता उत्पन्न होता है, मतलब कि दोस्तों हाई वोल्टेज हो जाएंगे, है ना। क्वेश्चन नंबर एट का ऑप्शन नंबर बी आपको राइट हो जाएंगे। चलिए बढ़ते आगे, चलिए बढ़ते आगे। यहाँ पर दोस्तों हम आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर नाइन पे। शानदार क्वेश्चन आपके बोर्ड परीक्षा के लिए कि एक तार में वन एम्पियर धारा प्रवाहित हो रही है, यदि इलेक्ट्रॉन पर आवेश आपको यहाँ पर दोस्तों वन पॉइंट सिक्स गुना ten to minus nine two coulomb हो तो तार के किसी काट के प्रति सेकेंड प्रवाहित इलेक्ट्रॉन की संख्या है। आपको हम बताना चाहेंगे देखिए क्वेश्चन क्या है, आपको वन एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही है और यहाँ पे दोस्तों इलेक्ट्रॉन का मान दिया गया है, तो प्रति यहाँ पे दोस्तों सेकेंड प्रवाहित इलेक्ट्रॉन की संख्या क्या हो जाएंगे। तो यहाँ पे दोस्तों आपको क्या करना है, देखिए वन एम्पियर धारा प्रवाहित हो रही है तो वन में दोस्तों आपको जितना इलेक्ट्रॉन प्रवाहित हो रही है इसे आपको डिवाइड कर देना है। तो देखिए ये आपको डिवाइड करने के बाद देखिए जो आंसर आ जाएंगे यहाँ पे इसका मान पूरा देंगे और इसको दोस्तों डिवाइड करने के बाद आपको जो आंसर आ जाएंगे तो यहाँ पे दोस्तों आपको इस प्रकार से सॉल्व करने के बाद आपको ऑप्शन नंबर बी आपको राइट आ जाएंगे सिक्स पॉइंट टू फाइव गुना टेन टू पावर एटीन, ठीक है। चलिए बढ़ते आगे, यहाँ पर दोस्तों हम आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर टेन पे। तो चलिए यहाँ पे दोस्तों हम आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर टेन पे। शानदार क्वेश्चन के डायनेमो के कार्य का सिद्धांत आधारित है। दोस्तों आपको बताना चाहेंगे डायनेमो के कार्य का सिद्धांत आधारित है विद्युत चुंबकीय प्रेरण पर, है ना, विद्युत चुंबकीय प्रेरण पर, यानी कि दोस्तों क्वेश्चन नंबर टेन का ऑप्शन नंबर बी। चलिए बढ़ते आगे, यहाँ पर दोस्तों हम आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन पे। शानदार क्वेश्चन आपके बोर्ड परीक्षा के लिए काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दोस्तों आपको हम बताना चाहेंगे ये क्वेश्चन आपके बोर्ड परीक्षा के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बार बार आपके बोर्ड की परीक्षा में क्वेश्चन पूछा भी जा चुका है। यहाँ पे पूछा जा रहा है कि चौंसठ समरूप बूंदे जिनमें प्रत्येक की धारिता यहाँ पे दोस्तों पाँच माइक्रोफैराडे है, मिलकर एक बड़ा बूंद बनाती है तो बड़े बूंद की धारिता होगी। ये तो आप सभी को पता होगा, ये जो बड़े बूंद की धारिता होगी ये ट्वेंटी माइक्रोफैराडे, यानी कि दोस्तों क्वेश्चन नंबर इलेवन का ऑप्शन नंबर सी। तो चलिए यहाँ पर दोस्तों हम आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ पे। शानदार क्वेश्चन आपकी बोर्ड परीक्षा के लिए कि चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक होता है। आपको हम बताना चाहेंगे चुंबकीय फ्लक्स का ऐसा मात्रक होता है वेबर, है ना, वेबर होता है, यानी कि दोस्तों क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ का ऑप्शन नंबर डी। चलिए बढ़ते आगे, यहाँ पर दोस्तों हम आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे। शानदार क्वेश्चन आपके बोर्ड परीक्षा के लिए, जिस परिपथ में सिर्फ प्रतिरोध है उसका शक्ति गुणांक है।
ठीक है। यहाँ पे दोस्तों बात की जा रही है कि सिर्फ प्रतिरोध है ना, सिर्फ प्रतिरोध है तो उसका शक्ति गुणांक क्या हो जाएंगे, तो ये दोस्तों आपको बताना चाहेंगे वन के बराबर हो जाएंगे, है ना, ये आपको वन के बराबर हो जाएंगे, यानी कि दोस्तों क्वेश्चन नंबर थर्टीन का ऑप्शन नंबर ए आपको राइट हो जाएंगे। चलिए बढ़ते आगे, यहाँ पे दोस्तों हम आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पे। शानदार क्वेश्चन आपके बोर्ड परीक्षा के लिए कि प्रत्यावर्ती धारा का मूल वर्ग माध्य का आ, माध्य, ठीक है, मान होता है। आपको बताना चाहेंगे तो फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन है, आपको हम बता दें, देखिए प्रत्यावर्ती धारा का मूल वर्ग माध्य मान होता है, ये आपको हम बताना चाहेंगे ये होता है शिखर धारा का मान अपॉन अंडर रूट टू, है ना, शिखर धारा का मान अपॉन अंडर रूट टू, यानी कि दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। चलिए बढ़ते आगे, यहाँ पर दोस्तों हम आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पे। शानदार क्वेश्चन आपके बोर्ड परीक्षा के लिए कि एक चुंबक के चुंबकीय लंबाई एल एम और ज्यामितीय लंबाई एल जी के बीच निम्नलिखित में कौन संबंध सही है। आपको बताना चाहेंगे शानदार क्वेश्चन आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। देखिए आप लोग याद रखिएगा, देखिए क्वेश्चन देखिए फार्मूला क्या होता है, एल एम बराबर होता है दोस्तों पाँच अपॉन छः एल जी के, है ना। ये देखिए आपको एल एम बराबर होता है किसके, पाँच अपॉन छः एल जी के, लेकिन दोस्तों आपको ये ऑप्शन कहीं पर देखने को नहीं मिल रहा है, तो इसी को हम क्या करते हैं उल्टा पुल्टा कर देते हैं। हम क्या करते हैं इस एल जी को इस साइड लाएंगे तो क्या हो जाएंगे, यहाँ पे दोस्तों इसको हम इस साइड लाएंगे तो क्या हो जाएंगे, एल जी बराबर क्या हो जाएंगे, ये भी पलट जाएगा, यानी कि दोस्तों छः अपॉन फाइव और ये एल एम हो जाएंगे, है ना। तो इस प्रकार से दोस्तों ये हो जाएंगे, यानी कि दोस्तों कहे तो क्वेश्चन नंबर ठीक है फिफ्टीन का ऑप्शन नंबर ए आपको राइट हो जाएंगे। देखिए बहुत सारे बच्चे इसमें कंफ्यूज होंगे, आपको बताना चाहेंगे इसका राइट आंसर आपको ए ही होंगे। आप लोग यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, एल जी बराबर हो जाएंगे पाँच अपॉन छः एल एम के, है ना। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का ऑप्शन नंबर ए। चलिए बढ़ते आगे, यहाँ पे दोस्तों हम आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पर। एक एक क्वेश्चन आपके बोर्ड परीक्षा के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। हमारे टीम की ओर से कड़ी मेहनत करके जो बोर्ड में कार्य करते हैं, जो यहाँ पे दोस्तों जो क्वेश्चन पेपर तैयारी करते हैं एक तरह से, उसके द्वारा इस क्वेश्चन को vvi किया गया है। यानी कि दोस्तों के तो काफी ठीक है हद तक संभावना है कि आपके एग्जाम में आ सकते हैं। चलिए यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन क्या है कि यदि बी एच पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र का तेजित घटक तथा यहाँ पे दोस्तों लैम्डा नमन कोण हो तो पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र के लिए निम्नलिखित में कौन सही है। ये तो आप सभी दोस्तों को मालूम होगा, ये बराबर होता है B H upon cos lambda, है ना। बी एच अपॉन हो जाएंगे कोस यहाँ पे दोस्तों लैम्डा के बराबर, है ना। यानी कि दोस्तों के है तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएंगे। चलिए बढ़ते आगे, यहाँ पर दोस्तों हम आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पे। शानदार क्वेश्चन कि चुंबकन तीव्रता की इकाई है। तो ये तो दोस्तों आप सभी दोस्तों को मालूम होगा कि चुंबकन तीव्रता की जो इकाई है ये एम्पियर पर मीटर होता है। क्या होता है दोस्तों, एम्पियर पर मीटर, जो कि यहाँ पे दोस्तों आपको इनवर्स के रूप में दिया गया है। इसी को दोस्तों हम लिख सकते हैं ना एम्पियर मीटर इनवर्स। तो कोई दिक्कत कोई परेशानी वाली बात नहीं है, बात तो वही है ना। यानी कि दोस्तों के तो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का ऑप्शन नंबर सी। और फटाफट दोस्तों आप लोगों का जो काम है इस वीडियो को लाइक करके शेयर करना ये आप लोग मत भूलिएगा, ये आपकी जिम्मेदारी है, इसे आप लोग पूरा करेंगे। चलिए बढ़ते आगे, यहाँ पर दोस्तों हम आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर एटीन पे। शानदार क्वेश्चन कि चुंबकीय यामोत्तर है ना, याम्योत्तर है ना, ठीक है, याम्योत्तर है। आपको बताना चाहेंगे ये, ये जो है, है ना, ये दोस्तों आपको बताना चाहेंगे एक, ठीक है, यहाँ पे दोस्तों देखिए वर्टिकल प्लेन है, क्या है ये वर्टिकल प्लेन, यानी कि दोस्तों आपको क्वेश्चन नंबर 18 का ऑप्शन नंबर डी। चलिए ऐसे ही क्वेश्चन आएंगे और यहाँ से ही क्वेश्चन आएंगे। चलिए रटते जाएंगे, तैयारी करते जाएंगे और 2 फरवरी को एकदम 70 में 70 आपको ठोक के आना है। चलिए यहाँ पे दोस्तों क्वेश्चन नंबर 19 देखिए, सामान्य समायोजन में सरल सूक्ष्मदर्शी का आवर्धन क्षमता होता है। आपको हम बताना चाहेंगे ये आपको बराबर होता है one plus capital D upon small F के, यानी कि दोस्तों के, तो क्वेश्चन नंबर 19 का ऑप्शन नंबर ए आपको राइट हो जाएंगे, ठीक है। चलिए बढ़ते आगे, यहाँ पर दोस्तों हम आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर 20 पे। शानदार क्वेश्चन कि सामान्य आंख लेंस का फोकस दूरी लगभग कितना होता है। देखिए बात की जा रही है कि सामान्य आंख लेंस की फोकस दूरी, तो आपको हम बताना चाहेंगे दोस्तों ये लगभग बराबर होता है 2 सेंटीमीटर का, है ना, 2 सेंटीमीटर के, यानी कि दोस्तों के है तो क्वेश्चन नंबर 20 का ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। चलिए बढ़ते आगे, यहाँ पर दोस्तों हम आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर यहाँ पे 21 पे। शानदार क्वेश्चन के हीरा का क्रांति कोण होता है। आपको हम बताना चाहेंगे हीरा का दोस्तों क्रांति कोण होता है, ठीक है। देखिए ये आपको ऑप्शन नंबर ए आपको राइट हो जाएंगे, जी हाँ, ठीक है, हाँ ऑप्शन नंबर ए आपको राइट हो जाएंगे। आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे क्वेश्चन नंबर 21 का ऑप्शन नंबर ए। चलिए बढ़ते आगे, यहाँ पे दोस्तों हम आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर 22 पे। शानदार क्वेश्चन कि दो समकृत उत्तल लेंसों का समतुल्य लेंस होता है। तो दोस्तों आपको हम बता दें दो उत्तल लेंस का जो समतुल्य लेंस है ये उत्तल लेंस ही होगा, यानी कि दोस्तों क्वेश्चन नंबर 22 का ऑप्शन नंबर ए है ना। चलिए बढ़ते आगे, यहाँ पर दोस्तों हम आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर 23 पे कि प्रकाशित तंतु का मूल सिद्धांत है। आपको हम बताना चाहेंगे प्रकाशित तंतु का मूल सिद्धांत है पूर्ण आंतरिक परावर्तन, है ना। क्या है पूर्ण आंतरिक, एक सेकेंड, पूर्ण आंतरिक परावर्तन, यानी कि दोस्तों के है तो क्वेश्चन नंबर 23 का ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। चलिए बढ़ते आगे, यहाँ पर दोस्तों हम आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर 24 पे। शानदार क्वेश्चन आपकी बोर्ड परीक्षा के लिए कि सामान्य आंख के लिए स्पष्ट दृष्टि के लिए न्यूनतम दूरी होती है। तो आपको बताना चाहिए था, आप सभी दोस्तों को पता होगा ये 25 सेंटीमीटर के बराबर होते हैं, यानी कि दोस्तों क्वेश्चन नंबर 24 का ऑप्शन नंबर डी। चलिए बढ़ते हैं आगे। तो चलिए यहाँ पर हम आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर 25 पे। शानदार क्वेश्चन आपकी बोर्ड परीक्षा के लिए कि निम्नलिखित में कौन प्रकाश के रंग के लिए मुख्य कारण है, है ना। यहाँ पे दोस्तों पूछा जा रहा है कि जो आपको चार ऑप्शन दिया गया है इनमें से कौन जो है प्रकाश के रंग के लिए मुख्य कारण है। तो दोस्तों आपको हम बताना चाहेंगे इसके लिए जो मुख्य कारण है ये वेवलेंथ है, यानी कि दोस्तों तरंग दैर्ध्य। क्वेश्चन नंबर 25 का ऑप्शन नंबर ए आपको राइट हो जाएंगे, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। चलिए बढ़ते आगे, यहाँ पर दोस्तों हम आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर 26 पे। यहाँ पे पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में कौन आवेश रहित है, है ना। यहाँ पे दोस्तों आपसे आपको पूछा जा रहा है कि ठीक है निम्नलिखित में कौन जो है आवेश रहित है जिस पे चार्ज नहीं होता है। तो आपको बताना चाहेंगे फोटोन कण पर कोई भी चार्ज नहीं होता है, ये आवेश रहित होता है, यानी कि दोस्तों क्वेश्चन नंबर 26 का ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। चलिए चलिए यहाँ पे दोस्तों हम आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर 27 पे कि निम्नलिखित में किसे इलेक्ट्रॉन वोल्ट में मापा जाता है। आपको हम बताना चाहेंगे इलेक्ट्रॉन वोल्ट में मापा जाता है ऊर्जा, है ना, ऊर्जा का ऐसा मात्रक भी होता है इलेक्ट्रॉन वोल्ट, है ना, यानी कि दोस्तों के है तो क्वेश्चन नंबर 27 का ऑप्शन नंबर डी आपको राइट हो जाएंगे, आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे। चलिए बढ़ते आगे फटाफट दोस्तों, आप लोग इस वीडियो को लाइक करेंगे। यहाँ पे शानदार क्वेश्चन आपके बोर्ड परीक्षा के लिए कि निम्नलिखित में कौन फोटोन की ऊर्जा के लिए सही है। आपको हम बताना चाहेंगे फोटोन की ऊर्जा, ठीक है, ये जो बराबर होता है एच सी अपॉन लैम्डा, है ना, किसके बराबर होता है, तो ये दोस्तों बराबर होता है एच सी अपॉन लैम्डा, यानी कि दोस्तों के तो क्वेश्चन नंबर 28 का ऑप्शन नंबर बी आपको राइट हो जाएंगे, ठीक है। चलिए बढ़ते आगे, यहाँ पे शानदार क्वेश्चन यहाँ पे हम आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर 29 पे कि तरंग संख्या बराबर होता है, wave number is equal to. आपको हम बता दें, देखिए वेव, ठीक है, वेव, ठीक है, wave number is equal to, तो ये दोस्तों आपको हम बता दें बराबर होता है वन अपॉन लैम्डा के, किसके बराबर होता है वन अपॉन लैम्डा के, यानी कि दोस्तों के है तो क्वेश्चन नंबर 29 का ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। चलिए चलिए बढ़ते आगे, यहाँ पर दोस्तों हम आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर 30 पे कि निम्नलिखित में कौन संबंध नाभिक की त्रिज्या के लिए सही है। तो दोस्तों आपको हम बताना चाहेंगे, देखिए बात की जा रही है कि निम्नलिखित में कौन संबंध नाभिक की त्रिज्या के लिए सही है, तो आपको हम बता दिए आपको हो जाएंगे are is equal to, है ना, ये दोस्तों बराबर होता है R is equal to R naught, ठीक है, एक पावर वन अपॉन थ्री, ठीक है, यानी कि दोस्तों के है तो क्वेश्चन नंबर थर्टी का ऑप्शन नंबर ए आपको राइट हो जाएंगे, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। चलिए बढ़ते आगे फटाफट दोस्तों, आप लोग इस वीडियो को लाइक कर देंगे, शेयर जरूर करेंगे। यहाँ पे शानदार क्वेश्चन थर्टी वन पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में कौन संबंध सही है, और यहाँ पे दोस्तों आपको चार ऑप्शन दिया गया है, इनमें से कौन जो ऑप्शन सही है, तो आपको हम बताना चाहेंगे वन यूनियन बराबर होता है, ये बराबर होता है one point six six zero zero five गुना ten to power minus twenty seven K G के बराबर होता है, यानी कि दोस्तों के है तो क्वेश्चन नंबर थर्टी वन का ऑप्शन नंबर डी, है ना। चलिए बढ़ते हैं आगे, यहाँ पर दोस्तों हम आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी टू पे, शानदार क्वेश्चन कि निम्नलिखित में कौन औसत आयु के लिए सही है। बात की जा रही है दोस्तों औसत आयु के लिए सही क्या है, तो आपको बताना चाहेंगे औसत आयु के लिए सही है T naught is equal to बराबर होता है वन अपॉन लैम्डा के, किसके बराबर होता है, टी नोट जो है ये वन अपॉन लैम्डा के बराबर होता है, यानी कि दोस्तों के है तो क्वेश्चन नंबर थर्टी टू का ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएंगे, ठीक है। चलिए बढ़ते आगे, यहाँ पर दोस्तों हम आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री पे, शानदार क्वेश्चन। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि न्यूट्रॉन की संख्या होगी, न्यूट्रॉन की संख्या पूछा जा रहा है, क्या करते हैं हम दोस्तों न्यूट्रॉन की संख्या निकालने के लिए क्या करते हैं, जो मास नंबर है मास नंबर में से आपको एटॉमिक नंबर को घटाना होता है, यानी कि दोस्तों क्या करेंगे इसमें, इसमें देखिए जो मास नंबर है अभी क्या है दो है। और यहाँ पे दोस्तों इस पर से हम कितना एटॉमिक नंबर यानी कि दोस्तों बिरानवे को घटाएंगे तो घट के क्या जाएंगे, ये दोस्तों आपको आ जाएंगे आठ में से दो गया तो छः और तीन में से नौ नहीं जाएगा, एक पैचा लेगा और ये बन जाएगा तेरह, और तेरह में से यहाँ पे दोस्तों नौ जाएगा तो बचेगा चार, और दो में से तो एक ऑलरेडी निकल चुका है तो वन बच गया, यानी कि दोस्तों के तो कितना गया एक सौ छियालीस है ना। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री का ऑप्शन नंबर सी आपको राइट हो जाएंगे। ठीक है, चलिए बढ़ते आगे। यहाँ पर दोस्तों हम आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर पे। शानदार क्वेश्चन आपके बोर्ड पर चेक करें निम्नलिखित में कौन सही है, और यहाँ पे दोस्तों आपको चार ऑप्शन दिया गया है। और यहाँ पे देखिए क्या पूछा जा रहा है कि जो चार का, ठीक है, चार का यहाँ पे दोस्तों द्विधारी संख्या में ये किसके बराबर हो जाएंगे, चार जो है द्विधारी संख्या में किसके बराबर हो जाएंगे। ठीक है, तो आपको बताना चाहेंगे बहुत ही आसान है। ऐसे ही देखिए कैसे सॉल्व होता है मैं आपको बता ही देता हूँ। चार है तो इसको आपको ठीक है द्विधारी में निकालना है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, इसको यहाँ पे दोस्तों दो से इस प्रकार से ठीक है आपको लगाना होता है। तो क्या होता है दो दूनी चार, तो दो यहाँ पर दे देंगे है ना, और रिमाइंडर कितना बचा तो जीरो, तो जीरो यहाँ पर लिख देंगे कॉर्नर पर। और फिर हर हमेशा दोस्तों आपको दो ही से लगाना होता है इस प्रकार से, दो से फिर करेंगे तो दो एक कान दो और यहाँ पे जीरो। और देखिए इसका ठीक है, इसका जो द्विधारी संख्या बन गया आपको इधर से काउंट किया जाता है, यानी कि दोस्तों इसका जो द्विधारी संख्या बन गया ये हो गया आपको वन जीरो जीरो और इंटू करके टू हो जाएंगे, क्योंकि आपको द्विधारी संख्या पूछा जा रहा है। तो ये कहाँ पे है, तो ये आपको ऑप्शन देखिए ए आपको ऑप्शन देखने को मिल रहा है, बिल्कुल ए ऑप्शन सही है, है ना। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर का ऑप्शन नंबर ए आपको राइट हो जाएंगे। चलिए चलिए बढ़ते आगे। यहाँ पर दोस्तों हम आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव पे, और ये इस सेट का लास्ट क्वेश्चन है। फटाफट दोस्तों आप लोग इस वीडियो को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, सीधे आपको यहाँ से दो February के दिन आपको प्रश्न देखने को मिलेंगे। हमारे टीम की ओर से कड़ी मेहनत करके सभी क्वेश्चन को तैयार किया गया है। चलिए फटाफट दोस्तों इसका सोल्यूशन देखते हैं कि द्विधारी योग है ना वन प्लस वन के बराबर होता है, है ना। Binary addition one plus one equal to, आपको बताना चाहेंगे यहाँ पे पूछा जा रहा है कि वन प्लस वन जो है किसके बराबर होता है द्विधारी योग में, है ना। ये दोस्तों आपको बाइनरी एडिशन में बताना है कि वन प्लस वन किसके बराबर होता है। तो यहाँ पे दोस्तों आपको हम बताना चाहेंगे क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव का ऑप्शन नंबर सी आपको राइट हो जाएंगे। आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव का ऑप्शन नंबर सी। तो चलिए दोस्तों आज का सेशन हम यहीं पे समाप्त करते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपके बोर्ड परीक्षा के लिए स्पेशल दो February दो हज़ार बाईस के दिन सीधे आपके परीक्षा में उतरने वाले फिजिक्स के टॉप मोस्ट vvi viral पैंतीस ऑब्जेक्टिव प्रश्न को देखिए। इनमें से काफी सारे प्रश्न आपके बोर्ड परीक्षा में पूछे जा सकते हैं। तो फटाफट दोस्तों आप लोग इस वीडियो को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, और अब से आपके अपने इस चैनल पर ऐसे ही रेगुलर वीडियो आएंगे तो आपको सभी वीडियो को देखना है और एकदम परीक्षा में आपको तहलका मचा देना है। तो चलिए दोस्तों आज का सेशन हम यहीं पर समाप्त करते हैं। आपसे हम फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट क्लास में न्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप सभी दोस्तों को वीडियो देखने के लिए दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।